जुलाई 2023 में कौन सा देश पाँच वर्ष बाद यूनेस्को में पुनः शामिल हुआ है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा यूएसए। यूएसए यूनेस्को का एक सौ चौरानवा सदस्य देश बना। संदर्भ 11 जुलाई 2023 को संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए औपचारिक रूप से यूनेस्को में पुनः शामिल हो गया। इस प्रकार यूएसए यूनेस्को का एक सौ चौरानवा सदस्य देश बन गया है। महत्वपूर्ण तत्व 2017 में यूएसए ने यूनेस्को पर इजरायल विरोधी होने का आरोप लगाया तथा इस संगठन से बाहर हो गया। बाद में इजरायल ने भी यूनेस्को की सदस्यता छोड़ दी थी। यूएसए इसके पूर्व उन्नीस सौ चौरासी में भी यूनेस्को की सदस्यता छोड़ दी, फिर वर्ष 2003 में पुनः यूनेस्को में शामिल हुआ। UNESCO United National Educational Scientific and Cultural Organization, full form UNESCO का याद करके चलेंगे क्योंकि फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है। स्थापना तिथि छह सोलह नवंबर 1945, मुख्यालय पेरिस में है। यूनेस्को का मुख्यालय हेडक्वार्टर भी पूछ लिया जाता है, पेरिस में है। वर्तमान महानिदेशक कौन है? आंड्रे ओजेले ओजोले। जुलाई 2023 में Asia Pacific Group on Money Laundering APG में पर्यवेक्षक का दर्जा पाने वाला पहला अरब देश कौन बना है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात। Asia Pacific Group on Money Laundering APG में पर्यवेक्षक का दर्जा पाने वाला पहला अरब देश। संयुक्त संदर्भ क्या है? संयुक्त अरब अमीरात ने जुलाई 2023 में कनाडा के वैंकूवर में आयोजित Financial Action Task Force style regional body F S R B F S R B Asia Pacific के Group on Money Laundering APG के पूर्ण सत्र में पर्यवेक्षक के रूप में भाग लिया। एपीजी में पहला अरब पर्यवेक्षक देश संयुक्त अरब अमीरात यूएई। पर्यवेक्षक का दर्जा दिया जाता है उन देशों को जो वित्तीय अपराध से लड़ने के लिए एक सक्रिय और सहयोगी दृष्टिकोण प्रदर्शित करते हैं। Asia Pacific Group on Money Laundering यह विश्व स्तर पर सबसे बड़ा Financial Action Task Force style regional body है एवं सीमा पार सहयोग और सूचना के आदान प्रदान के लिए एक मंच प्रदान करता है। जुलाई 2023 में किसे स्पेन का कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा Pedro Sanchez. Pedro Sanchez Spain के कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त। निर्वाचन तिथि तेईस जुलाई 2023। नव नवनियुक्त कार्यवाहक प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, जुलाई 2023 में स्पेन में हुए आम चुनाव में किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला। इस आम चुनाव में विपक्षी विपक्षी पीपल पार्टी पीपी ने 33.06 परसेंट मतों के साथ कुल 136 सीट जीतने में कामयाब रही, जबकि सत्तारूढ़ Spanish Socialist Workers Party PSOE ने 31 परसेंट मतों के साथ कुल 121 सीटें जीती। बहुमत के लिए 350 सदस्यीय निचले सदन में एक सौ छिहत्तर सीटों की जरूरत थी। इस राजनीतिक गतिरोध के बीच सोशलिस्ट वर्कर्स पार्टी के पेड्रो सांचेज को स्पेन का कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। वे छोटे दलों के साथ गठबंधन कर निचले सदन का समर्थन हासिल करने के लिए प्रयासरत हैं ताकि नई सरकार का गठन कर सकें। जुलाई 2023 में CPTPP Comprehensive and Progressive Agreement for Trans Pacific Partnership का बारहवां सदस्य देश कौन बना है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा यूके बना है।
सबसे पहले सीपीटीटीपी का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। कब बना? 21 जुलाई 2023 को। बारहवां सदस्य यूनाइटेड किंगडम। सीपीटीटीपीपी प्रभावी हुआ जुलाई वर्ष 2018 में। कब? वर्ष 2018 में। सदस्य राष्ट्र Canada, Brunei, Australia, Japan, Chile, Malaysia, New Zealand, Mexico, Peru, Singapore तथा वियतनाम। विशेष यूके सीपीटीटीपी का पीटीपी में शामिल होने वाला पहला यूरोपीय देश है। हाल ही में अवैध और खतरनाक दवाओं के अंतर्राष्ट्रीय शिपमेंट को रोकने के लिए भारत ने किस देश के साथ मिलकर ऑपरेशन ब्रॉडर स्वार्ट्स चलाया? संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ मिलकर भारत ने ऑपरेशन ब्रॉडर स्वार्ट्स ब्रॉडर स्वार्ट्स आयोजन जून 2023 में। ऑपरेशन ब्रॉडर स्वार्ट्स एक बहु एजेंसी ऑपरेशन है जो इंटरनेशनल मेल सिस्टम के माध्यम से फार्मास्यूटिकल्स और उपकरणों की अवैध शिपमेंट को रोकता है। अभियान चलाया गया भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा कई एजेंसियों की मदद से कार्य हेतु अवैध दवाओं, उपकरणों एवं रसायनों को रोकने के लिए संचालन हेतु सहयोग लिया गया। USA Food and Drugs Administration FDA, USA Custom and Border Protection CBP, Homeland Security Investigation HSI, Drug Enforcement Administration DEA और USA Postal Inspection Service USPIS तथा भारत सरकार के राजस्व खुफिया निदेशालय डीआरआई का सहयोग लिया गया। अन्य महत्वपूर्ण तत्व, ऑपरेशन के दौरान जांचकर्ताओं ने भारत से आने वाले 1500 से अधिक शिपमेंट की जांच की और लगभग 500 अपवादों पर कार्रवाई की। इस ऑपरेशन से अवैध और संभावित रूप से खतरनाक दवाओं, चिकित्सा उपकरणों के 500 से अधिक शिपमेंट को अमेरिकी उपभोक्ताओं तक पहुंचने से रोका। अगस्त 2023 में भारत और नेपाल ने शिक्षा तथा जलापूर्ति और स्वच्छता सुविधाओं से संबंधित कितने समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर किए? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा चार। भारत और नेपाल के लिए चार समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर। समझौता तिथि 4 अगस्त 2023 को समझौताकर्ता भारत और नेपाल। हस्ताक्षरित कुल समझौता ज्ञापन एमओयू चार। अन्य महत्वपूर्ण तत्व, हस्ताक्षरित चार समझौते नेपाल में विकासात्मक परियोजनाओं से संबंधित हैं। हस्ताक्षरित चार समझौतों में से तीन शिक्षा क्षेत्र से तथा और एक जल आपूर्ति और स्वच्छता से संबंधित है। समझौते के तहत भारत की सहायता से पश्चिमी नेपाल के दार्चुला जिले में दो स्कूल भवनों तथा पूर्वी नेपाल के संखुवासभा जिले में एक स्कूल का निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा पूर्वी नेपाल के उदयपुर जिले में श्रीपुर जल आपूर्ति और स्वच्छता परियोजना का निर्माण। जुलाई 2023 में जारी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2023 में भारत की रैंकिंग कौन सी है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, चालीसवीं रैंकिंग है।
विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2023 जारी तिथि 20 जुलाई 2023, जारीकर्ता International Institute for Management and Developments IMD। सम्मिलित देश चौंसठ, शीर्ष तीन देश डेनमार्क, आयरलैंड, स्विट्जरलैंड, अंतिम देश वेनेजुएला चौसठवीं रैंक। भारत की रैंकिंग चालीसवीं 2022 में सैंतीसवीं। रिपोर्ट्स का आधार आर्थिक प्रदर्शन, व्यावसायिक दक्षता, आधारभूत संरचना, सरकारी दक्षता। जून 2023 में जारी ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत की कौन सी रैंकिंग है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ छब्बीसवीं। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 जारी माह जून 2023, जारीकर्ता Institute for Economics and Peace, संस्करण सत्रहवां, सम्मिलित देश एक सौ तिरसठ, शीर्ष तीन देश आइसलैंड 1.124, सेकंड पे डेनमार्क स्कोर है 1.31 और आयरलैंड स्कोर है 1.312, अंतिम तीन देश एक सौ तिरसठ, अफगानिस्तान स्कोर है 3.448, एक सौ बासठवां यमन, एक सौ इकसठ सीरिया। भारत की रैंकिंग एक सौ छब्बीसवीं, स्कोर 2.314, ये याद रखना, पिछले वर्ष एक सौ पैंतीसवीं थी। भारत के पड़ोसी देश की रैंकिंग भूटान की सत्रहवीं, नेपाल की उन्यासी और चीन की अस्सी, श्रीलंका एक सौ सातवीं और बांग्लादेश अट्ठासीवीं, पाकिस्तान एक सौ छियालीसवीं। जून 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किन दो देशों की राजकीय यात्रा की थी? राइट ऑप्शन डी हो जाए, यूएसए व मिस्र की यात्रा की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यूएसए व मिस्र की राजकीय यात्रा अवध अवधि अवधि यात्रा अवधि 20-22 जून, 20 से 24 जून 2023, यूएसए यात्रा 21 से 23 जून 2023 के महत्वपूर्ण बिंदु। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यूएसए के लिए यह पहली राजकीय यात्रा थी तथा यह यूएसए की राजकीय यात्रा पर जाने वाले दूसरे भारतीय प्रधानमंत्री। इससे पूर्व 2009 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने यूएसए की राजकीय यात्रा की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 जून 2023 को डेनमार्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में योग दिवस कार्यक्रम का नेतृत्व किया। तीन बड़ी कंपनियों के प्रमुखों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करके भारत में निवेश करने की सहमति दी। इनमें युद्धक इंजन बनाने वाली company General Electric, semiconductor semiconductor बनाने वाली माइक्रोन तथा एप्लाइड मटेरियल्स शामिल हैं। टेस्ला के प्रमुख एलन मस्क ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भेंट की। अंतरिक्ष क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत ने नासा के आर्टेमिस मिशन में शामिल होने की घोषणा की।
22 जून 2023 को नरेंद्र मोदी ने यूएसए की संसद कॉन्फ्रेंस कांग्रेस के संयुक्त सत्र को संबोधित किया। मिस्र यात्रा के महत्वपूर्ण बिंदु। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मिस्र के लिए यह पहली राजकीय यात्रा थी। द्विपक्षीय संबंधों को नया आयाम प्रदान करते हुए इसे रणनीति साझेदारी में बदलने का निर्णय लिया गया। मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिस्र के सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ the नील से सम्मान। जुलाई 2023 में पारंपरिक औषधियों पर भारत और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के संगठन आसियान का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा नई दिल्ली में आयोजित किया गया। पारंपरिक औषधियों पर भारत और आसियान सम्मेलन आयोजन तिथि बाईस बीस जुलाई 2023 को आयोजन स्थल नई दिल्ली। आयोजन आयुष मंत्रालय द्वारा विदेश मंत्रालय और आसियान में भारतीय मिशन के सहयोग से। उद्देश्य पारंपरिक औषधि की के क्षेत्र में भारत और आसियान देशों के बीच अनुभव साझा करना। अन्य महत्वपूर्ण तत्व आसियान दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है। आसियान के 10 सदस्य राष्ट्र Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar और कंबोडिया। मई 2023 में ऑस्ट्रेलिया स्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर क्या किया गया है? राइट ऑप्शन डी हो जाए लिटिल इंडिया पार्क। ऑस्ट्रेलिया स्थित हैरिस पार्क का नाम परिवर्तित घोषणा तिथि 23 मई 2023। पार्क की अवस्थिति पश्चिमी सिडनी ऑस्ट्रेलिया। पार्क का परिवर्तित नाम लिटिल इंडिया पार्क। अन्य महत्वपूर्ण तत्व महत्वपूर्ण तत्व पार्क का नाम परिवर्तित करने की घोषणा ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में की। जून 2023 में प्रकाशित ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा एक सौ सैंतालीसवीं rank. Global gender gap report 2023 प्रकाशन तिथि 23 जून 2023 प्रकाशन विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम द्वारा संस्करण सत्रहवां मूल्यांकन लैंगिक समानता की स्थिति का मूल्यांकन में शामिल 146 देश। मूल्यांकन हेतु आयाम और वर्तमान स्थिति पर चार आयाम। एक है फर्स्ट है आर्थिक भागीदारी और अवसर sixty one sixty point one percent, शिक्षा प्राप्ति ninety five point two percent, स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता ninety six point zero percent, राजनीतिक सशक्तिकरण बाईस point one percent. Score global gender gap report zero और वन के बीच स्कोर प्रदान करता है, जहां एक पूर्ण लैंगिक समानता को दर्शाता है और जीरो पूर्ण असमानता को। भारत की स्थिति एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर, स्कोर 0.643। गत वर्ष भारत की स्थिति वर्ष 2022 में एक सौ पैंतीसवें स्थान पर था। शीर्ष रैंकिंग वाले देश Iceland score point nine one two, Norway score point eight seven nine, Finland score point eight six three, New Zealand score point eight five six, Sweden score point eight one five. अंतिम रैंकिंग वाले देश अफगानिस्तान एक सौ छियालीस, चाड एक सौ पैंतालीस, अल्जीरिया एक सौ चौवालीस, ईरान एक सौ तैंतालीस, पाकिस्तान एक सौ बयालीस।
भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान 142, अफगानिस्तान 146, नेपाल 116, चीन 107 नंबर पर है, भूटान 103 नंबर पर है, बांग्लादेश एक सौ उनसठ नंबर पर, श्रीलंका जो है 115 नंबर पर है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, रिपोर्ट के अनुसार पूर्ण लैंगिक समानता हासिल करने में 131 वर्ष लगेंगे। आइसलैंड लगातार चौदहवें वर्ष से शीर्ष पर बना हुआ है। वर्तमान ग्लोबल जेंडर गैप स्कोर का प्रतिशत 68.4% है। जून 2023 में धर्मेंद्र प्रधान ने किस देश की पहली कृषि एसईजेड परियोजना को झंडी, हरी झंडी दिखाई है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा गैबन। गैबन की पहली कृषि एसईजेड परियोजना। उद्घाटन तिथि 14 जून 2023। उद्घाटनकर्ता धर्मेंद्र प्रधान, केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास तथा उद्यमिता मंत्री। उद्घाटन तिथि नई दिल्ली। महत्वपूर्ण तथ्य, परियोजना तकनीकी और ज्ञान भागीदार के रूप में सेंचुरियन विश्वविद्यालय के साथ एओएम हो एओएम समूह द्वारा कार्यान्वित की जाएगी। कार्यक्रम के प्रथम चरण में गजपति जिले के 30 किसान एवं बीएससी, एमएससी एग्रीकल्चर और बीटेक, एमटेक इंजीनियरिंग के 20 छात्र इस परियोजना के तहत विकसित किए जा रहे हैं। कृषि एसईजेड के लिए कृषि तकनीकी और तकनीकी सलाहकार के रूप में यात्रा करेंगे। 2023 में मर्सर द्वारा जारी किए गए कास्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार रहने के लिए विश्व में सबसे महँगा शहर कौन सा है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा Hong Kong. Mercer cost of living survey 2023 जारी तिथि 22 जून 2023। सर्वे में शामिल कुल शहर 227। विश्व के सबसे महँगे शहर हांगकांग, सिंगापुर, ज्यूरिख। भारत के शहरों का स्थान मुंबई एक सौ सैंतालीस, नई दिल्ली एक सौ उनहत्तर, चेन्नई एक सौ चौरासी, बेंगलुरु एक सौ नवासी, हैदराबाद 202। विशेष इस सर्वेक्षण के अनुसार यूएसए के सभी प्रमुख शहरों में रहने की लागत में वृद्धि हुई है, जिससे यह प्रवासियों के लिए कम किफ़ायती हो गया है। जून 2023 की अधिसूचना के अनुसार इंडिया पोस्ट ने भारत और किस देश के बीच इंटरनेशनल ट्रैक्ड पैकेट सर्विस शुरू करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा Canada. International track packet service ITPS शुरू करने के लिए समझौता। अधिसूचना तिथि 28 जून 2023। अधिसूचना जारी करता डाक विभाग। समझौता किया गया इंडिया पोस्ट और कनाडा पोस्ट के बीच। सेवा शुरू होने की तिथि 1 जुलाई 2023। उद्देश्य ई कॉमर्स निर्यात को सुविधाजनक बनाना। आईटीपीएस सेवा यह उत्पादों के वितरण और डिलीवरी के लिए लाई गई एक प्रतिस्पर्धी सेवा है। इसे स्थानीय डाकघरों के माध्यम से एमएसएमई और छोटे व्यवसाय उद्यमों को अपने उत्पादों को विदेशों में निर्यात करने के लिए प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से डिजाइन किया गया है। इंडिया पोस्ट पहले से ही अड़तीस भागीदार देशों को यह सेवा प्रदान करता है। कनाडा थर्टी नाइनवा देश है। इससे पूर्व इंडिया पोस्ट ने एक जून 2023 को ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसए, मिस्र और ओमान सहित बाईस देशों के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया था, जिससे इस सेवा में भाग लेने वाले देशों की संख्या 16 से बढ़कर अड़तीस हो गई थी। जुलाई 2023 में भारत के बाहर स्थापित होने वाले पहले आईआईटी कैंपस के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया। यह कैंपस कहाँ स्थापित किया जाएगा? राइट ऑप्शन ए हो जंजीबार, तंजानिया में। के बाहर आईआईटी के पहले कैंपस के लिए समझौता ज्ञापन। समझौता ज्ञापन तिथि 6 जुलाई 2023। समझौता ज्ञापन एमओयू किया गया। शिक्षा मंत्रालय आईआईटी मद्रास एवं शिक्षा और व्यावसायिक प्रशिक्षण मंत्रालय जंजीबार तंजानिया के मध्य आईआईटी का पहला विदेशी कैंपस स्थापित किया जाएगा जंजीबार तंजानिया में। संबंधित आईआईटी आईआईटी मद्रास। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, आईआईटी का दूसरा विदेशी कैंपस अबू धाबी में स्थापित किया जाएगा। यह कैंपस आईआईटी दिल्ली द्वारा स्थापित किया जाएगा। जून 2023 में अरब सागर में उत्पन्न हुए बिपरजॉय चक्रवात का नामकरण किस देश द्वारा किया गया था? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा बांग्लादेश। बिपरजॉय चक्रवात उत्पन्न हुआ जून 2023 में अरब सागर में, नामकरण किया गया बांग्लादेश द्वारा। बिपरजॉय का बंगाली में अर्थ है आपदा और प्रभावित राज्य गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा। जून 2023 में भारत और किस देश के उद्योग और उद्योग संघों के बीच पहली गोलमेज संयुक्त बैठक का आयोजन किया गया? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा न्यूजीलैंड। भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहली गोलमेज संयुक्त बैठक का आयोजन। आयोजन तिथि 8 जून 2023। आयोजन स्थल नई दिल्ली के मध्य भारत और न्यूजीलैंड के उद्योग एवं उद्योग संघों के सह अध्यक्षता राजेश अग्रवाल, अपर सचिव वाणिज्य विभाग एवं डेविड पाइन भारत में न्यूजीलैंड के उच्चायुक्त। महत्वपूर्ण बिंदु, दोनों देशों के आर्थिक संबंधों को बढ़ाने के लिए तालमेल की आवश्यकता को स्वीकार किया गया। बैठक में यह सामान्य राय बनी कि किसी भी मुक्त व्यापार समझौते से हटकर काम करने और अन्य देशों का पता लगाने की आवश्यकता है जहां दोनों एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं। उन्नीस सौ छियासी के द्विपक्षीय व्यापार समझौते के तहत गठित संयुक्त व्यापार समिति जेटीसी के उद्देश्यों को आगे बढ़ाने पर भी ध्यान केंद्रित किया गया। जून 2023 में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज जलपोत को चेन्नई से किस देश के लिए रवाना किया गया? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा श्रीलंका।
भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज जलपोत रवाना तिथि पाँच जून 2023 रवाना करता सर्बानंद सोनोवाल, केंद्रीय पत्तन एवं पोत परिवहन एवं जल जलमार्ग मंत्री। रवाना किया गया चेन्नई से श्रीलंका के लिए पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज जलपोत का नाम एम बी एम। अन्य महत्वपूर्ण बिंदु एम बी एम्प्रेस चेन्नई लौटने से पहले श्रीलंका के तीन बंदरगाह हम्बनटोटा, त्रिकोनमाली और कांकेसंतुरई तक जाएगा। इसके साथ ही चेन्नई में अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पर्यटन टर्मिनल की शुरुआत हो गई, जिसे सत्रह दशमलव इक्कीस करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया। यह क्रूज सेवा 2022 में हुए पहले अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन के दौरान चेन्नई बंदरगाह और मेंबर्स वाटरवेज लीजर टूरिज्म प्राधिकरण लिमिटेड के बीच हुए सहमति ज्ञापन का परिणाम है। जून 2023 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के चुने गए पाँच नए गैर स्थायी सदस्यों में कौन सा देश शामिल नहीं है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा अल्बानिया। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पाँच गैर स्थायी सदस्य चुनने की तिथि 6 जून 2023। पाँच नए गैर स्थायी सदस्य अल्जीरिया, गुयाना, दक्षिण कोरिया, सेरा सेरा लियोन और स्लोवेनिया। सेरा लियोन, स्लोवेनिया। गैर स्थायी सदस्यों का कार्यकाल दो वर्ष जनवरी 2024 से दिसंबर 2025। नवनिर्वाचित पाँच देश से स्थान लेंगे अल्बेनिया, ब्राजील, गैबन, घाना और संयुक्त अरब अमीरात। मई 2023 में प्रत्येक सिगरेट पर स्वास्थ्य संबंधी चेतावनी लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, कनाडा बना है। प्रत्येक सिगरेट पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला विश्व का पहला देश।
स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला पहला देश कनाडा। अवसर विश्व तंबाकू निषेध इकतीस मई 2023 के अवसर पर। नियम प्रभावी एक अगस्त 2023 से। विशेष क्या है? मई 2023 में आयरलैंड शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला पहला देश बना और जुलाई 2023 में न्यूजीलैंड प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश बना।